पागी शुर में एक बार फिर स्वास्ते विवाग के खिलाब जमकर नारे बाजी हुई है दरसल जुलास पताल के अमर्जनसी वॉर्ड में तैनात महिला डॉक्टर की और से मरीज के साथ की गई अभर्दता मामले बे एक बार फिर से कॉंग्रेसिक कार्रे करता गुशा गए ह एक महिला के साथ महिला डॉक्टर के अभद्र विवार करने का मामला सामने आया है जिस पर नराजगी जताते हुए पूर्व विधायक लाइस फरस्वान एमर्जनसी वॉर्ड में धरने पर बैठ गए उसके बाद पूर्व विधायक ने अस्पताल में जमकर हंगामा काटा और महिला डॉक्टर को ततकाल पत से हटाए जाने की मांगी वहीं लगातार अविवस्थाओं के घेरे में आ रहा जिला स्पताल एक बार फिर सुर्खियों में आ चुका है आपको बता दे कि जिला पंचाय सदस्ये गोपा धपोला ने महिला वार्ट को लेकर गंभीर भाहिया आप देखना यह होगा कि मामले में आगे क्या होगा क्या महिला डॉक्टर को बर्खास्त किया जाएगा या फिर मरीजों को इसी तरीके का दुर्व्यवार जहिनना पड़ेगा एक महिला अभी यहां पर आई हुई थी और उनका परचा इनके द्वारा नहीं बनवाया गया या तो सही सलाह उनको दी जाती कि कहां से उनका परचा बनेगा कैसे उनका इलाज सुचारू होगा अगर वो महिला दो बज़े यहां पर पहुशती है तो इसका मतलब है कि कैसे यहां पर आके उनको नहीं परचा तक नहीं बनेगा चलो इलाज की बात तुर है यह बड़ा घंबीर भी सही है लोग समय निकालकर आपड़ा में जैसे तैसे पहुंशनी कोशिश करते हैं जाकर अपना फिटनस परमान पत्र बनाए लेकिन यहां की जो होस्पिटल की इस्तानी है तो इनकी इतनी दफंगई इतनी ज्यादा हिटलर साही चल रही है वो किसी को अपने सामने कुछ नहीं समझ रहे है यह बात करने पता लगा है डॉक्टर आशामेता से में बाची कुली है तो उन्होंने कहा कि कोई मेहला के मेडिकल उन्हें के संबंद है इते हि इसके बारे में उन्हें कहा कि मेडिकल चाहिए ओभीडी टाइब में फिजिशन और जांच के उपरांती मेडिकल से इंफ्रेक्टर साथिकर जारी किया जाएगा तो इसमें उत्राखंट से जुड़ी तमाम खबरों को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें